जी हाँ नमस्कार। हरियाणा में टीजीटी की बम्पर वैकेंसी निकली है। बम्पर से भी बम्पर। बिना स्टेट वाले कैसे आवेदन करेंगे? बड़ा लंबा इंतज़ार कर दिया, कुछ कैंडिडेट्स तो ओवरेज हो गए, लेकिन जो बचे हैं उनमें से कुछ का स्टेट पास है, कुछ का नहीं है। बिना स्टेट वाले भी आवेदन करेंगे, क्यों करेंगे, क्या रास्ता है, डिटेल से जानकारी देंगे। ध्यान से इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। हालाँकि इस नोटिस में साफ तौर पर लिखा गया है कि कैंडिडेट को स्टेट पास होना चाहिए, तभी आप इस भर्ती में सम्मिलित होंगे। जिसके, जिसका कोई नहीं होता उसकी हरियाणा में कोर्ट होती है। कोर्ट एक ऐसा रास्ता है बिना स्टेट वाले भी इसमें आवेदन कर सकेंगे। बस जो बिना स्टेट वाले कैंडिडेट्स हैं वो मिलकर अगर कोर्ट केस कर दें तो इसका रास्ता खुलेगा। क्यों खुलेगा? हरियाणा में पहले भी ऐसा हुआ है कि बगैर स्टेट के आवेदन कर लिए हो, लेकिन इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक पहुंचते पहुंचते सरकार ने ये अल्टीमेटम कर दिया कि भर्ती के बाद यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या इंटरव्यू से पहले यदि स्टेट होता है तो उसमें आप आवेदन, उसमें आप पास हो हो जाइएगा और हमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में दिखा दीजिएगा। ये देखिएगा, जब पिछ, पिछली बार जो टीजीटी की वैकेंसी निकली थी तो उसमें ये नोटिस विशेष तौर पर डाला गया था कि आपका स्टेट पास होना चाहिए इंटरव्यू से पहले पहले। पहले इंटरव्यू होता था, हालांकि ये अब की बार इंटरव्यू नहीं है। टीजीटी वालों के लिए खुशखबरी है क्योंकि इंटरव्यू नहीं होने वाला है, लेकिन पीछे जो भर्ती टीजीटी की हुई है उसमें इंटरव्यू होता था। और उस, इस नोटिफिकेशन का एक हम आपको सामने दृश्य दिखा रहे हैं कि इसमें साफ तौर पर लिखा है कि इंटरव्यू से पहले पहले आपका स्टेट पास होना चाहिए। आपको करना क्या है, बिना स्टेट वाले टीजीटी वाले स्टूडेंट्स को मिलकर कोर्ट में जाना है, हाई कोर्ट में, और वहाँ से आपको 100% जो है रास्ता आपका खुलने वाला है। हालांकि सरकार ने ये भी कहा है कि जिनका पिछले सात वर्षों में जिनका स्टेट पास हुआ था उनका लाइफ टाइम करने वाले हैं। लाइफ टाइम करने की घोषणा की है, अभी कोई ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं किया है। अगर नोटिस जारी करेंगे, टीजीटी के फिर से आवेदन के लिए कहेंगे कि बिना स्टेट वाले जो आवेदन कर सकते हैं या लाइफ टाइम जिनका होने वाला है वो भी आवेदन कर सकते हैं, तभी आप मानिएगा कि आपके लिए सुनहरा अवसर आया है। बिना स्टेट वालों से निवेदन है कि आप, आप इस भर्ती में सम्मिलित होना चाहते हैं तो हाई कोर्ट में चले जाइएगा, आपके लिए रास्ता खुल जाएगा। जो स्टेट पास है उनके दरवाजे तो खुले ही हैं, उन पर कुछ आँच आने वाली नहीं है।